तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो। ये बेसिकली एक, अ, 2021 में आया हुआ क्वेश्चन है। थोड़ा इसको मैं जूम कर देता हूँ, आपको अच्छे से दिखाई देगा। और ये ब-, मतलब, अ, इसको मैं इजी कैटेगरी में रखता हूँ कि अगर कोई एक्स एलिमेंट है और ये जेड है और ये ए है, और वो रिएक्शन होता है न्यूक्लियर रिएक्शन है, और वो बी नाम का एलिमेंट बनाता है जिसका जेड एक कम हो जाता है, ठीक ना। तो जेड एक कम हो जाता है तो ऑब्वियसली देखो तुम्हें याद करना पड़ेगा कि पोजिट्रॉन, पोजिट्रॉन का सिंबल क्या होता है। पोजिट्रॉन जो होता है वो बीटा यहाँ से प्लस वन पोजिट्रॉन और मास जीरो ये होता है। तो जब पोजिट्रॉन इमिट होता है तभी जाके जेड कम होता है एक, और मास इसका कुछ नहीं कम होगा, एक्स का जो बी बना वो, तो यहाँ पर जो है वो beta positron plus one emit हुआ होगा। बी से दोबारा यहाँ से सी बनाया और सी का जेड तीन कम हुआ है, ठीक ना। तो तीन कम हुआ, इसका मतलब जो कुछ निकला होगा यहाँ से अल्फा पार्टिकल निकला होगा। अल्फा पार्टिकल जो होता है वो कुछ नहीं है, हीलियम न्यूक्लियाई है। तो मास यहाँ से चार कम हुआ होगा और ये कम हुआ होगा दो, ठीक है ना। तो यहाँ से ये अल्फा पार्टिकल इमिट हुआ। सी से दोबारा मैं मेरे को यहाँ से डी मिला, तो डी मिला तो यहाँ से जेड दोबारा दो कम हुआ, मतलब एक, एक यहाँ से बढ़ गया होगा, माइनस थ्री है तो प्लस वन यहाँ से बढ़ा होगा तो माइनस टू हुआ, तो प्लस वन यहाँ से बढ़ेगा तो इसका मतलब ये हुआ यहाँ अल यहाँ इलेक्ट्रॉन्स निकला होगा, बीटा पार्टिकल निकला। बीटा पार्टिकल का जो सिंबल है जीरो माइनस वन है, ठीक ना। एक यहाँ से आ, बढ़ जाता है, ठीक ना, समझ रहे, एक्स्ट्रा हो जाता है, तो यहाँ से बीटा पार्टिकल निकला होगा। तो positron, positron helium nuclei, alpha particle और इलेक्ट्रॉन ये है। तो पोजिट्रॉन ये सही नहीं है, ये सही नहीं है, पोजिट्रॉन और अपना थर्ड ऑप्शन सही हो जाता है। Thank you.